तो जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल करेंटपुर में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, UPSI की यहाँ पर जो भर्ती है तो उसका जो है सिटी इंफॉर्मेशन और exam date दोस्तों वो डिक्लेयर हो चुका है। लेकिन दोस्तों अभी भी बहुत से लोग डाउट में बने हुए हैं। पहले तो यहाँ पर इसका लिंक एक्टिवेट किया गया था, जहाँ पर जो है रेफरेंस नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर, क्योंकि रेफरेंस नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर ये दोस्तों आपका सेम होता है, चाहे रेफरेंस नंबर कहें चाहे रजिस्ट्रेशन नंबर कहें, दोनों एक चीज़ हैं। तो इसके लिए लिंक एक्टिवेट की गई थी। ये लिंक दोस्तों आपकी दो तारीख को एक्टिवेट की गई थी, जहां पर दोस्तों साफ दिया गया था कि यहाँ पर फेज वाइज लिखित परीक्षा के लिए शहर व दिनांक की जानकारी, और यहाँ पर नोट में दे दिया गया था कि उक्त जानकारी अभ्यर्थी को आवंटित परीक्षा तिथि से दस दिन पूर्व उपलब्ध कराई जाएगी। तो आपकी समस्या हमारी समस्या है, इसलिए दोस्तों हम आपके लिए ये वीडियो प्रोवाइड करा रहे हैं। और दोस्तों नौ तारीख को यहाँ पर आपका जो नया यहाँ पर जारी किया गया था, तो यहाँ पर बताया गया था कि पीडीएफ जारी की गई है, लेकिन अब बहुत से लोगों को ये दिक्कत आ रही है कि पीडीएफ में वो सर्च नहीं कर पा रहे हैं, ढूंढ नहीं पा रहे हैं कि उनका जो यहाँ पर नेम कहाँ पर है, मतलब कि वहाँ पर उनका रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ पर दिया गया है, और उन्हें दोस्तों वो लोग कैसे ढूंढेंगे, पूरी जानकारी देने वाले हैं। बिल्कुल आपको सटीक जानकारी देंगे वीडियो में, कोई यहाँ पर अफवाह वाली बात नहीं है, आपकी यहाँ पर प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर फेज वन, फेज टू और फेज थ्री के अंतर्गत यहाँ पर अलग अलग लिंक दी गई थी पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ पर अभी ये तो किसी को पता नहीं है कि फेज वन में किसका है, फेज टू में किसका है, फेज थ्री में किसका है। हालांकि जिसके admit card डाउनलोड हो चुके हैं उन्हें पता है कि उनका फेज वन में है। हालांकि अभी फेज टू के जो admit card हैं वो जारी नहीं किए गए हैं, लेकिन दोस्तों उनका जो exam City है और exam date है वो डिक्लेयर हो चुका है। तो दोस्तों वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा, तो प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, लास्ट तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जब आप आएंगे UPSI की ऑफिशियल साइट पर, यहाँ से दोस्तों आप ये तीनों पीडीएफ डाउनलोड करेंगे। आपका सबसे पहला ये काम रहेगा अगर आपने अभी तक अपना नहीं चेक कर पाया है तो। हालांकि दोस्तों टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, वहां पर जो है यहाँ पीडीएफ प्रोवाइड करा दी गई हैं, वहां से आप डाउनलोड कीजिए। पच्चीस पच्चीस एम बी की वहां से भी मिलेंगी और पच्चीस एम बी की यहाँ पर भी दोस्तों अगर यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो यहाँ से भी पच्चीस एम बी की होगी। दोस्तों वहाँ से आप जाइए, पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए और दोस्तों वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है, पीडीएफ लगभग आठ हज़ार प्लस पेजेस की है, मतलब हर पीडीएफ में आठ हज़ार प्लस पेजेज हैं तीनों पीडीएफ में। अब बात आती है आप वहाँ पर चेक कैसे करेंगे। तो सबसे पहले मेरे पास एक कमेंट आया था जिन्होंने मुझे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड कराया है।
रजिस्ट्रेशन नंबर मतलब रेफरेंस नंबर, तो वो उन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कराया है जो कि S I C U P से चालू होता है। तो दोस्तों वो मैंने अभी यहाँ पर अभी आपको मैं प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए फटाफट आप लोगों को दिखा देते हैं। उससे पहले दोस्तों आप देख लें, टेलीग्राम चैनल पर मैंने प्रोवाइड करा रखी है, लिंक के माध्यम से टेलीग्राम पर आप जाइए और दोस्तों वहाँ से ये डाउनलोड कीजिए। आप देख सकते हैं दोस्तों 10 नवंबर को मैंने ये प्रोवाइड कराई हुई है। एक चौबीस एम बी की है, बाकी जो है वो पच्चीस पच्चीस एम बी की हैं। ये दोस्तों आप साफ देख सकते हैं। आप लोग यहाँ से जाइए डाउनलोड कीजिए तीनों पीडीएफ। जिसने भी अभी तक नहीं चेक कर पाया है तो उनके लिए ये है। तो दोस्तों आप लोग जाइए ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल को, डाउनलोड कीजिए, चेक कीजिए। तो दोस्तों चलिए आप लोगों को आगे दिखा देते हैं प्रोसेस क्या रहने वाला है, क्योंकि बहुत से लोग जो पीडीएफ डाउनलोड कर चुके हैं तो दोस्तों उन्हें यही नहीं पता है कि यहाँ पर दोस्तों आखिर सर्च कैसे करेंगे। मतलब यहाँ पर 8000 प्लस तो पेजेज हैं, तो हर पेज में आखिर वो कहाँ तक सर्च करेंगे। तो इस तरह से बहुत से लोग चेक नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको डिटेल के साथ समझाता हूँ कि आप अपने आप कैसे चेक करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी साफ देख सकते हैं, यहाँ पर जो लिस्ट टू है, मैंने पहली लिस्ट नहीं खोली है, ना ही तीसरी खोली है, दूसरी लिस्ट है। तो दूसरी लिस्ट यानी दूसरे फेज के अंतर्गत जितने लोग का यहाँ पर चयन हुआ है तो उनका दोस्तों यहाँ पर मैंने अभी ये पीडीएफ खोल रखा है। तो दोस्तों जिस कैंडिडेट ने मेरे पास रजिस्ट्रेशन नंबर भेजा था तो उनका जो है अभी यहाँ पर दूसरे फेज में ही है। तो दोस्तों मैं अभी आपको उनका दिखाऊंगा। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं आप इसे कैसे चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपली आप देख पा रहे होंगे, जब आप पीडीएफ को ओपन करेंगे, जो यहाँ पर जब भी आप पीडीएफ को ओपन करेंगे तो पीडीएफ व्यूअर के साथ ओपन करेंगे। उसके साथ ओपन करने के बाद मतलब आपकी जब पीडीएफ ओपन हो जाएगी तो इसके बाद आपको यहाँ पर तीन आइकन देखने को मिलेंगे। तीन आइकन में यहाँ पर सबसे पहले थ्री डॉट होगा, इसके बाद सेव टू जीमेल, इसके बाद सर्च का होगा। तो सबसे पहले सिंपली आपको यहाँ पर सर्च वाले पर क्लिक कर देना है। सर्च पर दोस्तों जब आप क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको फिल करना। जैसे आप लोग दोस्तों देखेंगे मैंने यस यहाँ पर किया तो यहाँ पर यस से जितने भी हैं तो वो यहाँ पर अभी कलर्ड हो चुके हैं। तो जितने भी यस हैं वो कलर्ड हो चुके हैं। इसी तरह से मैंने आई सी यू पी इस तरह से दोस्तों मैंने यहाँ पर ये कर दिया है। अब दोस्तों देखेंगे अगर आप तो दोस्तों यहाँ पर जो है सभी कलर्ड हो चुके हैं जहाँ तक मैंने ये फिल किया हुआ है। अभी इसके आगे मेरे कैंडिडेट ने जो भेजा हुआ था तो था जीरो पाँच बीस। तो इस तरह से दोस्तों ये आप देखेंगे मैंने कर दिया। इसके बाद फिर एक था जीरो, तो मैंने फिर यहाँ पर जीरो भर दिया है। हालांकि दोस्तों इसमें टाइम लगेगा, मतलब एक बार आप अपना पूरा यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भर देंगे, इसके बाद लगभग आपको यहाँ पर दो मिनट के लिए अपनी स्क्रीन को छोड़ देना होगा जलते हुए, मतलब चल आपकी जो मोबाइल की स्क्रीन है वो जलती रहे और दोस्तों आपका यहाँ पर जो प्रोसेस है होता रहे। आप देख सकते हैं।
यहाँ पर अभी भी लगातार बढ़ रहे हैं, एक सौ उनसठ हो गए, एक सौ पैंसठ हो गए, मतलब एक सौ पैंसठ का ये पहला है। ये मतलब कुछ जो हल्के कलर में दिखा रही है ये दो, दोस्तों पहला है, और बाकी के जो पीले दिखा रहा है ये दोस्तों बाकी के अन्य हैं। तो एक सौ निन्यानवे में ये पहला है जो S I C U P zero पाँच बीस से चालू है। अब बीस के बाद दोस्तों बाकी के जो अंक हैं वो मैं दोस्तों अभी यहाँ पर भरने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके बाद यहाँ पर है सात सौ तिरसठ, तो यहाँ पर मैंने सात सौ तिरसठ फिल कर दिया। अब दोस्तों हालांकि यहाँ पर जो है अभी यहाँ पर कुछ टाइम लेगा, इसलिए दोस्तों मैं अभी आप लोगों को मैंने पहले से इनका सर्च करके रखा है तो मैंने इनका स्क्रीनशॉट ले लिया है। वो दोस्तों जो भी होगा यहाँ पर कलर्ड हो जाएगा। जिस तरह से मैंने ये यहाँ पर जैसे हटा दिया तो इस तरह से आप देखेंगे जितना मिल मैच हो पा रहा है उतने उतने ही कलर्ड हो गए। यहाँ पर इकतालीस टोटल मिल पा रहे हैं वही कलर्ड हो गए। अब जैसे अगर यहाँ पर इतना किसी ने फिल कर दिया है, इसके बाद है सात, तो मैंने यहाँ पर सात फिल कर दिया। अभी यहाँ पर कुछ टाइम लिया, जैसे अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बढ़ने चालू हो गए, ये सात हो गए, आठ हो गए। अब इस तरह से दोस्तों बढ़ रहे हैं। अब ये पहला देख रहे हैं, इसके बाद अगर आपको दूसरे वाले पे जाना है, यहाँ पर आप सामने वाला बटन देख सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो आप दूसरे नंबर वाले पर पहुँच जाएंगे। दूसरे के बाद आप फिर क्लिक करेंगे तो तीसरे पर पहुँच गए। तीसरा वाला जो मतलब जो मेन पट्टी है जो जाती है वो दोस्तों इस कलर की है, ये आप देख लें, और बाकी जो है पीली है। तो इस तरह से आप जब चौथे पे जाना चाहें तो फिर आगे यहाँ पर क्लिक कर दें, और बैक आना चाहें तो बैक भी आ सकते हैं। इसी तरह से अगर आप इतना फिल कर देंगे, इसके बाद दोस्तों एक एक करके भी आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप आगे के दो अंक भी फिल कर देंगे, अगर मैं आगे के दो अंक और फिल कर दूं तो दोस्तों यहाँ पर जो है जैसे मैं अगर यहाँ पर आगे के जैसे मैंने अभी यहाँ पर छः फिल किया, दोस्तों आप देखेंगे बहुत टाइम लेगा, सर्चिंग लेगा। तो इसके लिए दोस्तों टाइमिंग चाहिए होगा। अगर दोस्तों मैं आपको बिल्कुल सर्च करके दिखाऊंगा तो दोस्तों इसमें बहुत टाइम लगेगा, इसलिए दोस्तों मैंने इनका पहले से सर्च करके रखा है और स्क्रीनशॉट ले लिया है। और दोस्तों वो आपका कलर्ड हो जाएगा अगर यहाँ पर आप पूरा फिल कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ने चालू हो गए हैं। तो पहला यहाँ पर आ चुका है, पहले का पहला। अब इसी तरह से यहाँ पर दोस्तों अंक बढ़ने शुरू हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर दो हो गया। तो इसी तरह से दोस्तों हम दूसरे पर जाते हैं। तो दूसरे पर जाएंगे तो इसी तरह से ये थोड़ा हैंग जैसा करेगा, मतलब कुछ ज़्यादा टाइमिंग लेगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको अपना चेक करना है, मतलब पहले आपको ये जो कार्य है ये पहली पीडीएफ में, फर्स्ट फेज वाली पीडीएफ में करना है। फर्स्ट फेज वाली में हालांकि नहीं होगा, क्योंकि अगर होता तो वहाँ पर आपका admit card ही आ जाता। हालांकि जो सेकंड और थर्ड फेज की जो यहाँ पर पीडीएफ प्रोवाइड कराई है मैंने टेलीग्राम चैनल पर, उसी में जहाँ तक है आपका होगा, अगर अभी तक आपका admit card dawnload नहीं हुआ है तो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों चलिए इसी तरह से मैं आपको जो थर्ड पीडीएफ है उसमें दिखा देता हूं।
तो चलिए मैं थर्ड पीडीएफ की तरफ चलता हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जिन कैंडिडेट ने मेरे पास भेजा हुआ था, तो जब मैंने सर्च किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये उनका यहाँ पर दिखा रहा है कानपुर में उनका सेंटर गया है। ये अगर आप देख रहे हैं, मतलब जिनका भी है, अगर आप देख रहे हैं तो इससे कोई दिक्कत नहीं है अगर आपका ये कहीं भी दिखा देता है तो, क्योंकि आपके यहाँ पर पापा का नाम, आपका नाम और आपकी डीओबी डालकर दोस्तों ये आसानी से पता किया जा सकता है। वो कोई भी कैंडिडेट हो जिन्होंने भी ये भेजा है तो कोई दिक्कत नहीं है आपका, अगर किसी को ये पता चल जाता है तो। तो दोस्तों आप exam भी देख लें इनका, तो इनका exam जो है 25 तारीख को पड़ रहा है, कानपुर में इनका सेंटर बनाया गया है। जिन कैंडिडेट ने भी ये मेरे पास भेजा था तो मैंने उनका ये दिखा दिया है। अब हालांकि दोस्तों कमेंट तो बहुत सारे आते हैं तो इसलिए मैं हर किसी का तो नहीं देख सकता, लेकिन दोस्तों जो इंस्टाग्राम पर हमें पर्सनली कमेंट करेगा और फॉलो करेगा दोस्तों उनका भी चेक कर दिया जाएगा, उनके लिए भी हम टाइमिंग निकाल लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों इसी तरह से आप देख सकते हैं मैं थर्ड लिस्ट पर आया हूँ, तो यहाँ पर भी वही आपको काम करना है। जैसे यहाँ पर सर्च बटन पर आपने क्लिक किया, फिर इसके बाद S I C U P zero चार जितना भी दोस्तों आपका हो सके आप सर्च करते जाएंगे और दोस्तों यहाँ पर आपका जो है आता जाएगा। जैसे मैंने पाँच तक यहाँ पर किया तो दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल सत्रह है, पाँच जिनमें मतलब है पाँच तक यहाँ तक का जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर है यहाँ पर टोटल सत्रह है और ये पहला है। अब इस तीसरा दोस्तों मैंने अगर इसे आगे बढ़ाना है तो मैंने यहाँ पर इसे आगे बढ़ाने के लिए यहाँ पर ये क्लिक किया तो दोस्तों दूसरे पे आ गए, इसके बाद तीसरे पे क्लिक किया तो तीसरे पे आ गए, चौथे पे क्लिक किया चौथे पे आ गए, पाँचवीं पर क्लिक किया तो पाँचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, इसी तरह से दोस्तों ये बढ़ते हुए चले जाएंगे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को subscribe करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and take care.